सो, हम तीन स्टेप्स में समझेंगे what is a CACP, CACP का basic structure and third CACP work कैसे करता है। ओके, CACP मतलब commission for agriculture and cost and price. ये एक भारत सरकार की एजेंसी है जो इस्टेब्लिश हुई थी 8 जनवरी 1965 को इस्टेब्लिश हुई थी। So but CACP minister of agriculture and farmer welfare के अंडर वर्क करती है। Now, uh, currently कौन है minister? Narendra Singh Tomar. He is the minister of agriculture and farmer welfare. Okay, by the way CACP एक डिसेंट्रलाइजेशन एजेंसी है। ओके, दो टाइप की एजेंसी होती है, एक centralisation and decentralisation. CACP decentralisation agency है। डिसेंट्रलाइजेशन मतलब अगर कोई कंपनी है या एजेंसी है तो उस कंपनी का टॉप लेवल का head, employment, normal employment, whatever जो भी हो, सभी अपनी राय रख सकते हैं, सभी को फ्रीडम मिला है डिसीजन मेकिंग का, उसे ही हम डिसेंट्रलाइजेशन कहते हैं। एंड सेंट्रलाइजेशन इसके अपोजिट, सिर्फ कंपनी के जो टॉप लेवल की एम्प्लॉयमेंट रहेंगे एंड कंपनी का हेड रहेगा, वही मीटिंग ले, मतलब वही मीटिंग कर सकते हैं या वही डिसीजन ले सकते हैं, उसे कहते हैं सेंट्रलाइजेशन। तो CACP decentralisation agency है। अभी समझते हैं CACP का बेसिक स्ट्रक्चर। ओके, CACP में एक डायरेक्टर होता है, I mean अध्यक्ष, सेकंड सेक्रेटरी भी होता है, थर्ड इसमें ऑफिशियल मेंबर भी होते हैं, एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट CACP में नॉन ऑफिशियल मेंबर भी होते हैं जो कि कृषि समुदाय को रिप्रेजेंट करते हैं, या आमतौर पर हम ऐसा बोल सकते हैं ये जो दो नॉन ऑफिशियल मेंबर होते हैं ये कृषि समुदाय में से ही कोई होता है। ओके, CACP का उद्देश्य क्या है? I mean CACP काम क्या करता है? CACP हर साल 23 खाद्य वस्तु की सिफारिश सरकार के पास करती है या MSP की सिफारिश सरकार के पास करती है। यह है CACP का उद्देश्य। अभी बढ़ते हमारे आखिरी मुद्दे पे कि CACP work कैसे करता है। I mean CACP अपनी सिफारिश, MSP की सिफारिश सरकार के पास कैसे करती है, आइए जानते हैं इसकी पूरी प्रोसेस। शुरुआत में फर्स्ट ऑफ ऑल CACP एक क्वेश्चनरी रिपोर्ट तैयार करती है, then उसे सभी state government, national agencies and minister के पास भेजती है उनके फीडबैक जानने के लिए। Then, uh, feedback लेने के बाद CACP, uh, सभी एजेंसी के साथ, uh, बैठक करती है, uh, जैसे कि, uh, F C I, food corporation of India, NAFED, cotton corporation of India, C C I, jute corporation of India, J C I, व्यापारी संगठनों के साथ बैठक की जाती है और किसानों के साथ अलग-अलग बैठक की जाती है। ये सभी बैठक इंडिविजुअली होती है। ओके, तो CACP इस सब के लिए पूरे राज्यों का दौरा करती है। Then उसके बाद CACP ने सबके फीडबैक लेने के बाद सभी एजेंसी एंड किसानों के साथ बैठक करने के बाद जितनी भी इंफॉर्मेशन कलेक्ट की है उसके आधार पर किसानों को इस साल कितना MSP देना है, फसलों की कितनी मार्केटिंग करनी है और कितनी फसल खरीदनी है, ओके, इस सब के आधार पर CACP एक फाइनल रिपोर्ट तैयार करती है, देन उसे आ, सरकार के पास सबमिट करती है। आ, जैसे हम अपनी टेस्ट टीचर के पास सबमिट करते हैं, वैसे अपनी फाइनल रिपोर्ट CACP सरकार के पास सबमिट करते हैं। तो हम हंसी मजाक में ऐसा कह सकते हैं कि यहाँ पे CACP की जिम्मेदारी खत्म हो गई। देन लास्ट में CACP ने जो अपनी रिपोर्ट सरकार के पास सबमिट की है, तो सेंट्रल गवर्नमेंट की जो आर्थिक मामलों की कैबिनेट कमेटी है CCEA, cabinet committee on economic affairs, okay, तो हम हंसी मजाक में ऐसा बोलेंगे यहाँ पे कि यहाँ पे CCEA की जिम्मेदारी शुरू हो गई। Then CCEA MSP के स्तर पर, I mean minimum support price के स्तर पर, एंड जो भी CACP ने लंबा चौड़ा सफ़र तैयार किया है रिपोर्ट तैयार करने पर, उसके आधार पर CCEA फाइनल डिसीजन लेती है और देन MSP लागू हो जाता है। आई होप आपको पूरी तरीके से समझ में आ गया होगा। अगर आ गया होगा तो लाइक कर देना, नहीं आए तो डिसलाइक भी कर सकते हो, but most important subscribe and bell icon press करके जरूर जाना। थैंक यू सो मच पूरा वीडियो देखने के लिए। Take care yourself, bye bye.